जय श्री कृष्णा दोस्तों, BS Sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, सोमवार का दिन भगवान शंकर का माना जाता है और आपने देखा भी होगा शिव मंदिरों में भक्तों की भीड़ लगी रहती है और सभी भक्तजन भगवान शंकर का पूजन करते हैं और अपनी मनोकामना नंदी के कान में बोलते हैं। दोस्तों, इसके पीछे भी एक रहस्य है और आज हम आपको उसी रहस्य को बताने वाले हैं कि नंदी महाराज का किस प्रकार आपको पूजन करना चाहिए और अपनी मनोकामना किस प्रकार बोलनी चाहिए जिससे कि आपकी जो मनोकामना है वो शीघ्र पूरी होगी। दोस्तों, भगवान शंकर हमेशा ध्यान में लीन रहते हैं और जो नंदी महाराज है सदैव चैतन्य अवस्था में रहते हैं, यानी जागते रहते हैं और भक्तजन भी अपनी जो मनोकामना होती है भगवान शंकर ध्यान में रहते हैं, इसीलिए नंदी के कान में बोलते हैं। दोस्तों, नंदी के कान में बोलने का भी एक नियम है कि किस प्रकार आपको बोलना चाहिए। दोस्तों, नंदी के कान में कभी भी देखिए किसी की बुराई नहीं करनी चाहिए, ना ही किसी का बुरा करने की मतलब कामना करनी चाहिए। सदैव नंदी जी के कान में अपनी आप परेशानी कह सकते हैं या अपनी जो इच्छा है उसको बोलना चाहिए। दोस्तों, जिस प्रकार आप भगवान शंकर का पूजन करते हैं, जल अर्पित करते हैं, बेल पत्र अर्पित करते हैं, चंदन लगाते हैं, इसी प्रकार आपको नंदी महाराज का भी पूजन करना चाहिए। और आपको एक मुट्ठी जो हरी मूंग होती है वो अवश्य ले जानी चाहिए और उनका पूजन करें, उनको मतलब जल अर्पित करें, तिलक लगाएं, बेल पत्र अर्पित करें और साथ ही नंदी महाराज के कान में अपनी मनोकामना इच्छा बोलने से पहले एक शब्द को तीन बार अवश्य बोलना चाहिए। ओम नंदेश्वराय नमः, ओम नंदेश्वराय नमः, ओम नंदेश्वराय नमः। उसके बाद आपको अपनी मनोकामना बोलनी चाहिए और नंदी महाराज को मतलब आप जो हरी मूंग ले गए हैं वो अवश्य अर्पित करनी चाहिए। इससे नंदी महाराज बहुत ही शीघ्र प्रसन्न होते हैं। आप उनको फल, मीठा मतलब दक्षिणा भी निकाल सकते हैं, लेकिन हरी मूंग से बहुत ही शीघ्र नंदी महाराज प्रसन्न होते हैं। और हमेशा आप अपनी मनोकामना नंदी जी के बाएं कान में बोलें। ऐसा करने से आपकी जो इच्छा है वो शीघ्र पूरी होती है। दोस्तों, आप कभी भी भगवान शंकर का पूजन कर रहे हैं तो आप अपनी मनोकामना देखें नंदी के बाएं कान में अवश्य बोलें। लेकिन सोमवार का दिन बहुत ही शुभ और श्रेष्ठ माना जाता है, भगवान शंकर का माना जाता है, तो इस दिन अवश्य अपनी मनोकामना नंदी के बाएं कान में बोलनी चाहिए। तो दोस्तों, सोमवार के दिन इसी प्रकार आप नंदी महाराज का पूजन अवश्य करें, अपनी मनोकामना अवश्य बोलें, निश्चित ही आपकी जो इच्छा है वो पूरी होगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक जरूर करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।